असलाम अलेकों फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल संराइज मैं हूं शनाज कैसे हैं आप सब लोग आई होप आप सब लोग ठीठाक होंगे और आज हम बेबी के लिए इस तरह की बूटीज बनाएंगे जिसको बनाना बहुत ही जादा इजी है बिगनस भी इसको बड़े ही अराम से बना लोगे अगर आप वीडियो को एंड तक ध्यान से देखोगे तो जिन लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को भी दबा दें ताके आने वाली वीडियो की नोटिफ आपको मिल सके चलिए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं इसके लिए मैं ले रही हूं टैन नमबर नीडल और बुलन जो है वो आप किसी भी ब्रैंड की ले सकते हो जिसका थ्रेट जो है वो इस तरह का होना चाहिए इसकी मुटाई कितनी है वो मैं आपको यहां दिखान है वो आप किसी भी ब्रैंड के लिए उटाई इतनी होनी चाहिए यानि कि यह यह दो जो लाइने हैं इसके बीच बराबर यह आ नहीं रहा थोड़ा सा जो जगह है वो बसती है ओके तो चलिए अब हम इसमें फंदे टाल लेते हैं इस तरह से एक लूप बनाना है और नीड दो, तीन, चार, पांच, छे, ऐसे ही हमें 36 फंदे डाल लेने हैं यह 36 फंदे मैंने डाल लिये हैं जो एक्स्ट्रा धागा बचा था उसको मैंने इस तरह से लिपेट लिया है अगर ना बचे तो कोई बात नहीं अगर बच जाए तो इसी से हम स्टिचिंग भी कर सकते हैं उल्टी स्लाई बुनेंगे सारी स्लाईया हमें इसी तरह बुननी हैं उल्टा बुनते हुए चाहे तो आप सीधा सीधा भी बुन सकते हैं या फिर उल्टा उल्टा बुन लें जैसे आपको असान लगे सीधा सीधा बुनते हुए ही बुनाई इसी तरह दिखेगी जैसे उल्टा बुनते हुए दिख रही है तो उसमें कोई हरज नहीं चाहे आप सीधा सीधा बुनें या फिर उल्टा उल्टा बुनते हुए सारे सॉक्स को कंप्लेट करें बहुत ही easy है friends इसको बनाना, beginners भी इसको बना सकते हैं, जहां से आप video को देखेंगे तो बना लोगे, यह देखें यह last का stitch है, last के stitch को end तक हमें इस तरह से सीधा बुनना है, अगर आप सीधे सीधे बुनाई करोगे, तो फिर आपको यह वाला stitch जो है वो उल्टा बुन देना ह है और अगर उल्टे-उल्टे बुनेंगे तो यह वाला स्टिच सीधा पुल लेना है कि अगली स्लाई में इसको इस तरह से निकाल लेना है और ऐसे आपको बुनते जाना है इन तो स्लाई को बीच में लगाकर ऐसे ही हमें इसको बुनते जाना है इन तो स्लाई को बीच में एड़ करकर 28 रो हमें पूरे करने हैं तो मैं इसको बना लेती हूं फिर आपको आगे दिखाती हूँ क्या करना है अठाइस सो बुनने के बाद ये लाइने जो हैं वो 14 बन गई हैं दोनों तरफ से एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा अब भी हमें यहां से 16 फंदों के बुनाई करनी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सोला फंदों के बुनाई हम करेंगे बाखी के जो फंदे हैं इस साइड के इसको हम बाद में बुनेंगे इसे हम एक और निडल में उतार देते हैं कोई भी निडल आप ले सकते हैं यह मैंने इस तरह के निडल ली है इसमें हम इसको उतार देंगे पिला आप के जडलतार देंगे यह वी हैं वालतार 5 लाउब्य। और यहीं से अब हम इसको टान कर लेते हैं ऐसे फर्स लोग को हमें इस तरह से निकाल लेना है और यहां से बुनेंगे आफ़ चुनेंगे। स्वाँ से टुनाट कर दो कि नहीं से अब चुनाट और यहां से टुनाट से जहां से वोगिते जहां से कम चुनाट लोग को दुनाट आफ़ाँ प्रुनाट लास्ट का जो फंदा है वो हमें ऐसे बुना है यहीं से फिर से टर्न करेंगे ऐसे ही हमें इसको बुनते जाना है यह देखें यह लास्ट का जो फंदा है इसे भी हमने इस तरह से पुनना है ऐसे ही हम इसको आगे बुनते जाएंगे और तीस रो बनाएंगे तीस रो कम्प्लीट हो गए हैं अभी यह लाइने जे देखें 15 बन गई है यहां से यह वाले लाइन हम नहीं गिनेंगे यहां से गिंती करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा अभी हम यह वाले फंदे भी बनेंगे इसी रो के साथ यह देखें यहां पर मैंने धागा इसको छोड़ा है और यहीं से हम आगे इसको बनेंगे ऐसे हमें इस तरह से इसको बनना है यह देखें बहुत ही इजी है फ्रैंसिस को बनना यह जो रो हम अभी डाल रहे हैं इसी से हम आगे के जो 28 रो हमने पुनने हैं इसी रो से इसकी गिंती शुरू करेंगे यह एक हो गया है यह देखें पूरा रो इसी तरह हमें बनना है इसे इसको बनते जाएंगे यहां तक अभी यह देखें फ्रैंस यहां से लेकर यहां तक 28 रो हैं इतने ही रो हम आगे बनाएंगे एसे मैंने इसको कंप्रेट कर लिया हैं अभी मैंने यहां से लेकर यहां तक 27 रो बनाएंगे लास्ट का रो बुनते हुए हम इसको बंद कर देंगे ये देखें ये लाइने जो है वो 14 बंद गई है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा और लास्ट का जो रो है उसके साथ हम इसको बंद कर देंगे चोदा ही लाइने यहां पर है, चोदा ही यहां पर है आईए अब हम इसको बंद कर देते हैं बंद करने का तरीका जो है वो बहुत ही सिंपल है ये देखें, फर्स्ट लोग को इस तरह से निकाल लेना है और सेकेंड को यूँ बुनेंगे और फीछे के फंदे को आगे के फंदे के भीज में से निकाल देना है आप चाहें तो दोका एक करते हुए भी इसको बंद कर सकते हैं इससे थोड़ी सी फनीशिंग अच्छी आजाती है और स्टिचिंग करते वक्त जो है सलाई बहुत ही असानी से हो जाती है इस तरह से पीछे के फंदे को यूँ उठाएंगे और इसमें से निकाल देना है ऐसे मैं पूरी स्लाई को बंद कर देती हूं यह देखी यहां तक मैं इसको बंद कर देती हूं जाइ बंद कर दो rival कर दोchas के उड़ा झाल सेखी ए बंद कर दो अकर दो है बंदे है वक्ता मैं आजी है कर देます यह देもう हे इसमे बंदे कर दो एफ मुर्दा है लो 11जली इसी धागे के साथ हम स्टिचिंग भी कर लेंगे अब यह देखें यह दोनों साइड से हमारे पास धागा जो है वो पचा हुआ है इस तरह भी है अगर यहां नहीं भी है तो भी आप जो स्टिचिंग है इसी धागे के साथ complete कर सकते हैं इससे हम यह वाला area सिल देंगे और इसके साथ हम यह वाला area सिल देंगे यहां तक यहां से हमें इस तरह से स्टिच को उठाना है यह जो बीच की स्टिच है यह देखें, यह वाले जो स्टिच हैं, ऐसे हमें एक दूसरे के साथ मिलाते हुए, इनको उठाना है यह देखें, ऐसे ही हमें यह स्लाई कंप्लेट करनी है और इसी तरह हम यहां से यहां तक इसको सील देते हैं यह स्टिचिन कप्लीट हो गई है, अभी हम यहां से स्टिच करना है, वो देखें हमें के स्टिच करना है यह वाला जो एरिया है, यहां से हम स्टिच उठाएंगे ऐसे यह वाले जो स्टिच है, पीछे के यह देखें ध्यान से, यहां से ऐसे हम इसको इसे, धागे को स्टिच में से ऐसे घुमाते हुए राउंड इसको कप्लीट करेंगे यह स्टिच के दो पार्ट है, एक आगे की तरफ है और एक पीछे की तरफ है जो पीछे की तरफ है, उनको हम इस तरह से सिल रहे हैं कोई भी स्टिच मिस नहीं करना है यहां तक कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है? अभी हम इनको इसे खेज कर यह देखेंगे, आज पार्ट है? यहां पर दो तीन नॉट लगा देंगे अभी हमें क्या करना है? यह वाला जो धागा है एक्सटा थोड़ा सा रखकर इसको ऐसे काट तेंगे और आगे के जो यह वाले स्टिच है यह देखें, इनको हमें सेल देना है और यह वाले धागे को बीच में दपा देंगे ऐसे यह देखें, यह इस तरह से रिंग बन जाएगी यह आपर और यही पर हम धागे को पकावी कर देते हैं ऐसे और यह जो स्टिच है इनके बीच में से हम धागे को यह निकालते हुए यहां पर छोड़ देंगे यह दिखें बीची तरप से भी देखें यह देखें यह सीधी तरप से इस तरह से बन गया है और यह नीचे का हिस्सा है इस लाइस की कंप्लीट हो गई है अभी हम यहां पर एक बोल लगाएंगे जो आप सेम कलर की भी लगा सकते हो या फिर इसको कंट्रास कलर के साथ मेंच करके भी लगा सकते हैं मैं बाइट कलर की पना कर इसके उपर लगाते हैं इसके लिए मैं बारा फंदे लिए हैं और इसे भी हमी उल्टा उल्टा पुनना है एसे ही हमें बुंते हुए 16 रो बनाने है और लाइने जो है वह आठ बन जाएंगी दोनों तरफ लास्ट का जो स्टीच है वह ऐसे पुनेंगे ऐसे ही हमें इसको बुंते जाना है और 16 रो बना लेने 16 रो मैंने बना लिए हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ ये लाइने देखें आठ बन गई हैं आठ ही ये इस तरफ भी है अभी हम इसको बंद करेंगे तो ये सोल मारो कंप्लेट हो जाएगा सेम तरीका है बंद करने का एक फंदे में इसे तूसरे फंदे को निकालना है पूरा इसको ऐसे ही बंद कर देना है ये देखें ऐसे अभी ये जो धागा है इसको नीडल में डाल कर यहां पर इसको हम चुपा देते हैं इसको मैं नीडल में डाल लेती हूँ ये देखें ये जो जगा है यहां पर अब हम इसको ऐसे जितने स्टिच में से नीडल को निकाल सकते हैं तो ऐसे यहा पर हम इसको छुपा देंगे और यहीं पर हम इसकी कटिंग कर देते हैं तो अभी हमें क्या करना है तो इस तरह से पकड़ेंगे और ऐसे दबाते हुए ऐसे हमें यहा पर दागाल पेट देंगे टाइट करके इसकोल पेटे इस तरह से यहां एक नॉट लगा देंगे यह देखें यह बन गई है और इसे अब हम यह देखें यहां पर लगा देंगे ठीक है यह जो हमारे पास धागा है ना एक नॉट और लगाएंगे बस इसी को हमें इतना सकट कर लेना है यह देखें इसको हमें इस तरह से यहां पर लगा देना है इसके उपर यह जो यहां पर एक सुराख है इसके अंदर यह बले धागे को डाल कर अंदर की तरफ दो तिन नॉट लगा देंगे और यह यहां पर सेट हो जाएगे पहने के बाद यह कुछ इस तरह से दिखाई देखा आई हो मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक करें शेयर करें अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं इन्शाला आपसे अगरी वीडियो में फिर से मुलाकात होगी तब तक के लिए अला हाफि हैं में खविताला आपी एिखसे था आपसे घूछना यह कुछ थाह होगी तार तक करेंप दो थाचे तब तक करें यह का में हो दो सकतत हैं तो तक करें दो में helicopters प्वें पादाने हूं करें, हिसीा तमा ड़झ खा centまぁ से व के तो सकते हूएग – बाशना फिस